हेलो मेरी YouTube family, welcome back my YouTube channel, welcome to Priyanka को मैं आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए लेकर आया fish curry की रेसिपी, वो भी एकदम आसान तरीके से बनाएंगे और ये इतना टेस्टी बन करके तैयार हो कि आप लोग खाते ही रह जाएंगे। और आप लोग वीडियो को पूरा देखें और अगर आप लोग मेरे वीडियो को लाइक नहीं तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी जरूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। fish curry बनाने से पहले सबसे पहले हम मसाला को पीस करके तैयार कर लेंगे। मसाला पर यहाँ पर लिए हैं पीला सरसों, आप लोग चाहे तो काला सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर लिए हम खड़ा गरम मसाला और लहसुन की कलियाँ, लहसुन की कलियाँ को हम छील दिए हैं और अदरक को भी हम छील दिए हैं। और यहाँ पर आप कुछ हरी मिर्च लिए हैं और आप लोग कितना तीखा पसंद करते हैं उसी हिसाब से लीजिएगा। अब हम इन सबको मिक्सर जार में डाल देंगे। अब हम हल्का पानी डालेंगे और इसका पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। और देखिए हम मसाला को पीस करके तैयार कर लिए हैं। अब हम मछली को फ्राई करेंगे। मछली को फ्राई करने के लिए यहाँ पर हम एक किलो मछली ले लिए हैं और आप लोग कितना मछली बनाएंगे उसी हिसाब से लीजिएगा। अब हम डालेंगे आधा चम्मच से कम हल्दी पाउडर, आधा चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच से कम नमक। अब हम डालेंगे जो मसाला पीस करके तैयार किए हैं इसको हम डाल देंगे। अब हम इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह से मिला देंगे। देखिए हम अच्छी तरह से मिला दिए हैं। अब हम चलते हैं मछली को फ्राई करेंगे। मछली को फ्राई करने के लिए यहाँ पर हम पहले कढ़ाई चढ़ा करके गर्म कर लिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे सरसों तेल और तेल को हम गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम मछली को फ्राई करेंगे। अब हम मछली को डाल देते हैं। देखिए हम डाल दिए हैं। अब हम छुलनी की मदद से इस तरह से चला देंगे और गैस को मीडियम टू लो फ्लेम पर रखेंगे और मछली को बीच बीच में पलटते रहेंगे ताकि हमारा मछली जले नहीं। और मछली को तब तक फ्राई करेंगे जब तक अच्छी तरह से ये फ्राई ना हो जाए। और देखिए हमारा मछली अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम सारा मछली को फ्राई करके निकाल लेंगे। और आप सबको और एक बार फ्राई करके दिखा रहे हैं। देखिए हम सारा मछली को फ्राई करके निकाले। अब हम चलते हैं fish curry बनाते हैं। fish curry हम इसी तेल में बनाएंगे और तेल हमारा गर्म है। अब हम इसमें डाल देंगे साबुत जीरा और तेज़पत्ता और जीरा को हम चटकने देंगे। जीरा हमारा चटक गया है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। देखिए हमारा प्याज ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे। देखिए हम अच्छी तरह से मिला दिए। अब हम डालेंगे मसाला। जो मसाला पीस करके रखें इसको हम डाल देंगे।
अब हम डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, इन सबको हम डाल देंगे। अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम हल्का पानी डालेंगे और यहाँ पर हम मसाला पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब हम इसको डाल देंगे। अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे। देखिए मिला दिया। अब हम 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ढक करके रख देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारा मसाला जले नहीं। 10 मिनट हो गया है, अब हम ढक्कन को हटा देते हैं। अब हम चला देते हैं और देखिए हमारा मसाला अच्छी तरह से भून करके तैयार हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी और पानी आप लोग कितना ग्रेवी रखना चाहते हैं उस हिसाब से डालिएगा। हम अपने ग्रेवी के हिसाब से पानी डाल रहे हैं। अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे और ग्रेवी में उबाल आने देंगे और देखिए हमारा ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे जो मछली फ्राई करके रखे हैं, इसको हम डाल देते हैं। अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे। देखिए हम अच्छी तरह से मिला दिए हैं। अब हम मीडियम फ्लेम पर पंद्रह मिनट तक ढक करके रख देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। पंद्रह मिनट हो गया है, अब हम ढक्कन को हटा देते हैं। देखिए हम ढक्कन को हटा दिए हैं। अब हम डाल देंगे चिकन मसाला। अब हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और अच्छी तरह से मिला देंगे और हाई फ्लेम पर दो मिनट तक अच्छी तरह से खौला देंगे। दो मिनट हो गया है और हम इसी तरह से खौला दिए हैं। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और देखिए हमारा fish curry एकदम बन करके तैयार हो गया है। अब हम सर्व करते हैं और आप लोग मेरे तरीके से इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बना करके ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए दोस्तों, आप सबको बहुत पसंद आएगा। उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आप सबको बहुत पसंद आई होगी। यदि पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप सबको ये रेसिपी कैसे लगी। अब हम अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।